हेलो नमस्कार तो कैसे आप I hope आप सभी बहुत बढ़ियां और बहुत अच्छे होंगे और अपने BSC Nursing के Interest Examination की तयारी बहुत कर अच्छे से करेंगे जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अभी 2020 आ चुका है और आपका CNET का चाहिए आप ABBMU का बोलें KGMU का बोलें SGPGI का बोलें UPBC Nursing का बोलें इंटरेंस एक्जाम बहुत नजदी का आने वाला है बच्चों के मन में बहुत सारे डाउट से बच्चे बहुत सारे कमेंट्स में मैसेज कर रहे देगी सार इसका इंटरेंस SEPGI का CNET का इंटरेंस एक्जाम का बोलें इसकी डेट के एक्सपेक्टेड रहे सकती है पेपर का पैटर में बच्चों को बहुत डाउट है क्योंकि बहुत सालों से काफी टाइम से आपका जो UPBSC Nursing Interest Exam का जो पेपर है वो इंग्लिस में आ रहा था किस में आ रहा था इंग्लिस में आ रहा था और इसका examination form कब आएगा सिलिवस क्या रहने वाला है क्या पैटर्न रहने वाला है कितरे नंबर का पेपर होने वाला इन सारे topics पर हम detail discussion करने वाले हैं तो देखिए हम एक एक detail पर बात करेंगे चाहिए वह आपका सिलिवस हो चाहिए exam pattern हो कुछ भी हो तो देखो आपको इसी प्रकार की जुड़ी हुए जानकारी UPBSC Nursing से मिलने के लिए आप क्या कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्या गरें सब्सक्राइब करें और साथी साथ में आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए वाट्साप ग्रूप का लिंक जोइन कर ले क्योंकि वहां पर आपको आने वाली सारी important dates date हो चाहिए form हो और सबसे खास आप गरें वाट्साप ग्रूप में मिलते हैं तो क्या गरो वाट्साप ग्रूप को जल्दी से जॉइन कर लो क्या कर लो वाट्साप ग्रूप जोइन करने का कोई पैसा नहीं है फ्री है क्या है नो फीस फ्री है तो जल्दी से जाओ और जोइन करो दो सबसे पहला बच्चों के मन में डाउट आता है सर्फ यूपी बेसी नर्सिंग करने के लिए हमारी eligibility हमारा criteria क्या होना चाहिए तो पहली eligibility यह है कि जब आप यूपी बेसी नर्सिंग का यूपी बेसी नर्सिंग का फॉर्म फील कर रहे होगे या तो आप 12 पास कर चुके हो या तो आप class 12 में अभी पढ़ रहा हूं क्या या तो class 12 द्यान देना और जो भी बच्चों को doubt होता है girls कर सकते हैं या फिर both कर सकते हैं तो देखो सबसे पहली मैं आपको बात बताना चाहूँगा कि नर्सिंग का मतलब होता है nurse करना यानि कि देखभाल करना किसकी patients की अब यहां पे जो nursing का course है आप चाहाई हो चाहाई कर सकते हैं कोई website एक पिल कर सकते हैं क्वालिफाइ करके आप एक certified nurse बन सकते हैं बहुत सारे बच्चों का main और यह सबसे बड़ा doubt रहता है क्या main बड़ा और यह वाला doubt रहता है अब उस doubt के अगर हम बात करें कौन सब यह वाला किसर इसका exam form कब आने वाला है क्या exam form कब आएगा UPBSC nursing का एक सेकंड हाँ एक्जाम फॉर्म कब आएगा तो देखो यहाँ पर मैं यह जो डेटा दिखा रहा हूँ आपको यह 2024 का बिल्कुल भी नहीं है याद रखना क्या 2024 का बिल्कुल भी यह नहीं है लेकिन हम एक एक्सेप्टेशन एक प्रेडिक्शन लगाएंगे इसी से लगाएंगे क्योंकि यह 2023 का है जिस प्रकार से जिस रूटीन में 2023 में एक्जाम हुआ होगा सेम उसी प्रकार से उसी रूटीन में 2024 में भी इंटरेशन एक्जाम होने की संभावना है और उसी टाइप से ही होगी देखो अगर exam देखो यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे application available online यानि कि आपकर जो form है वो apply शुरू होना start हो जाएगे 15 April से यह 2023 का था तो आप ऐसा मान के जड़ो कि आपका 10 April से 20 April के बीच में कहीं नहीं सुरू हो जाएगा कितना भी लेटर लिटीफ हो कुछ भी हो आपका 10 से 20 April के बीच में हो जाएगा क्या 10 से 20 April के बीच में यहां से हो जाएगा कहां पे 10 से 20 April ठीक है 10 से 20 April और दूसरा है क्या द लास डेट अफ्लिकेशन 18 मई दिया है तो आप 25 मई मालो क्या आप 25 मई मालो इसको 25 मई 25 मई 25 मई और यहां पर एडिमिट काईड यह डेट है 25 मई दिया है तो आप इसको 27 मई मालो थोड़ा सबस बठाते चलो और इंटरेस एक्जाम की डेट सबसे important सबसे महतपूर यहां पर चार जून दी गई है तो आप मानगे चलो एक जून से क्या एक जून से आप इसे मालो 10 जून के बीच में आपका आने का एक लिंक प्रोवाइड करा देंगे चहां से आप अपनी वेपसाइट अपनी रिजल्ट को देख सकते हो इस पेस का कंक्लिउजन क्या निकला इस पेस का क्लिशन नहीं निकला कि आपका एक्जाम एनिहाव बीस अप्रिल तक आ जाएगा क्या हो जाएगा 20 अप्रिल लगबग में वही 5-10 जून के बीच में आपका इंट्रेस एक्जाम खतम हो जाएगा क्या एक्जाम खतम हो जाएगा फिर बात में आपके 15-20 दिन एक महिना देड़ महिने के बीच में आपकी रिजल्ट आ जाएगा फिर कांसलिंग स्टार्ट होगी यह तो मेजर बच्चो यहां पर नहीं करने वाले जो यहां पर देड़ पढ़ गया है उस देड़ करों में एक बार बता चुके हैं तो हम इसे डिलेट कर लेंगे ठीक है तो देखो बहुत सारे बच्चे को नहीं पता हुता है कि पेपर का टाइप क्या साथ है आता था है यहां शॉल्ब करना पड़ेगा तो यौश यह पेपल का टाइप है ना multiple type है क्या multiple 24 questions आएगा यानि की आपको एक question दिया जाएगी उसके चार option दिये जाएगे क्या क्या देड़ेंगे चार option दिये जाएगे और सही option को tick करके आपको एकorage जाए मत पदेंगे आपको omr को फिल करना पदेंगे क्या करना पदेगा नंबर की बात कि दाए तो आपके इंटर्निस एक्जाम में 200 questions आंगे क्या 200 questions आने वाले हैं marking scheme यानि कि कितने number का कितने question होंगे बहुत सारे बच्चों को doubt होता कि इसन निगेटिव marking होगी तो बिल्कुल नहीं यानि कि जितने कुशन है आपको सारे करके आने चाहिए सही करो गलत करो करके आने क्या पतर सही निकलते हैं तुपके में तो आपके नुमबर बहुत अच्छे आ सकते हैं अब देखो सिलेवस की बात करें सिलेवस में UPBSC नर्सिंग के सिलेवस में physics आती है chemistry आती है biology आती है थोड़ा सोने डर सा भी लगता है क्योंकि एक ऐसा सब्जेक्ट पर जाता है उनके बीच में उनके आसपास जिसका नाम उन्होंने सुना तक नहीं होता है तो घबरानी की कोई बात नहीं है हमारी टीम क्या हमारी टीम आपको physics, chemistry, biology, English plus G के सभी के important question प्रैक्टिस कराएगी ह हमारे इसी चैनल कास्ट मेडिकल अकाडमी पर कहां पर कास्ट मेडिकल अकाडमी पर तो क्या करो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो कर नए हैं तो WhatsApp ग्रूप को भी जॉइन कर लो ठीक है वहां पर आपको सारी updated information से मिलती रहेंगी सबसे पहले UPVST नर्सी की और दूसरी बा बैश है यह है तो वहां पर 199 का है जब आप यहां पर कास्ट नाम का एक कूपन कोड़ अप्लाई करोगे आपको 59 रूपी का डिक्सकाउंट वहां पर मिल जाएगा 149 मैं आपको बता दूँगे को में मिलेगा क्या क्या आपको इस कोर्स में आपको PDF मिल जाएंगे क्या मिल जाएंगे सेम इसी है अमांट में तो यह अमांट लिम्टर टाइम पेरिड के लिए तो जल्दी जाएं देड़ना करें कोर्स को जोइन करें और अपनी पढ़ाई को स्टार्ट करें क्यूंकि आपका इंटरेंस एक्जाम बहुत जरूरी है और बहुत ही नजदीक आने वाल प्लेस्टोर पे जाओ वहाँ पे सर्च करना काश्मेडिकल अकैडमी ठीक है उसे वहाँ से डाउनलोड कर लो ठीक है काश्मेडिकल अकैडमी डाउनलोड कर लो या फिर डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक हमें आपको प्रोबाइट करा दूँगा तो धनिवाद आपको इस वीडियो को पूरा के पूरा देखने के लिए, अगर अभी भी आपके मन में कोई भी ऐसा डाउट, कोई वेशी दिक्कत ऐसी query है, जो आपकी solve नहीं हुई है, तो एक बार लिख कर हमें जरूर बता है, कहाँ पर कमेंट सेक्षिन में कि हमें ये problem है, हमारी ये query solve नहीं हु